दोस्तों नमस्कार, मैं राजेश कुमार आप लोगों की सेवा में फिर से हाजिर हूँ और आज का अप टू डेट है बिहार आईटीआई अनुदेशक बहाली के संबंध में। तो वीडियो थोड़ा सा लंबा होगा दोस्तों, तो पूरा पूरा वीडियो देखें, फिर समझ में आ जाएगा। चलिए दोस्तों हम लेके चलते हैं वहाँ जो अप टू डेट क्या क्या है वो भी आज प्रूफ के साथ होगी सारा डिस्कशन। चलिए दोस्तों, तो पहले डिस्कशन फर्स्ट में हम करेंगे आज किस किस कैटेगरी में कितना पोस्टें होंगे उसके बारे में। तो उस लेटर को हम आप लोगों को समझाना चाहेंगे। आप लोग स्क्रीन पर आप देख रहे होंगे, डिस्प्ले पर आप लोगों को दिख रहा होगा, उसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे। दोस्तों आप देख सकते हैं, हम आपको दिखाना चाहेंगे क्या लिखा हुआ है। तकनीकी चयन आयोग को नियुक्ति के लिए भेजे जाने वाला संशोधित अधियाचना प्रपत्र आप देख रहे होंगे दोस्तों, यहाँ पर दिख रहा होगा आपको। थोड़ा सा मैं बड़ा कर दूं इसको, जो ताकि आप लोगों को समझने में कोई दिक्कत नहीं हो। तो दोस्तों ये लेटर है जो बिहार तकनीकी आयोग को जो हमारा विभाग है वो विभाग ने जो भेजा है वो लेटर है, आप डिस्प्ले पर देख रहे होंगे। विभाग कार्यालय का नाम आपको दिख रहा होगा, विभाग कार्यालय का नाम यहाँ पर आप देख सकते हैं क्या है। मैं आपको पढ़ के बताना चाहूँगा। निर्देशालय नियोजन एवं प्रशिक्षण पक्ष, श्रम संसाधन विभाग, बिहार पटना। दोस्तों पद सेवा का नाम क्या है? व्यवसाय अनुदेशक है। और अगर वेतनमान की बात करेंगे तो वेतनमान है तिरानवे सौ से चौंतीस हज़ार आठ सौ और ग्रेड पे की बात करेंगे तो वो बयालीस सौ है। दोस्तों लेवल की बात करेंगे वेतनमान लेवल, तो वेतनमान लेवल जो है इसका छः है। अब हम बात करना चाहेंगे दोस्तों मेन मेन मुख्य बिंदु पर बात करेंगे, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, इसलिए दोस्तों मेन मुख्य बिंदु क्या है आप लोगों को ले चलते हैं हम। कॉलम संख्या आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर देखेंगे कॉलम संख्या चार, चार में लिखा गया है नियुक्ति पदाधिकारी या निर्देशालय नियोजन एवं प्रशिक्षण पक्ष बिहार पटना, रिक्तियों के, अब आ जाइए कॉलम संख्या पाँच में, वो तो चार था, कॉलम संख्या पाँच में क्या है, रिक्तियों की संख्या जिनके लिए जो है आयोग से अनुरोध अपेक्षित कृत है। मतलब कि इसमें डिस्कशन जो होगा दोस्तों वो है जो कितना कितना पोस्ट जो है किस कैटेगरी में होगा उसके बारे में दोस्तों आप देख सकते हैं, आपको डिस्प्ले पर दिख रहा भी होगा और हम उसको समझाना चाहेंगे आप लोगों के सामने। देखिए कॉलम संख्या वन में देखना चाहेंगे, अनुसूचित जाति के लिए जो योग्यता होगा इंजीनियरिंग डिग्री डिप्लोमा के लिए उसमें एक सौ चौरानवे पोस्ट हो जाएगा। अब आ जाइए योग्यता जो है आईटीआई वाले के लिए वो हो जाएगा आपको 135 पोस्ट होगा, जो कि अनुसूचित जाति के लिए। योग्यता एमबीए के लिए जो कि 29 पोस्ट होगा अनुसूचित जाति के लिए। टोटल की बात करेंगे अनुसूचित जाति में पोस्टों की संख्या होगी तीन सौ अंठावन। अब कॉलम संख्या दो में देखें अनुसूचित जनजाति की बात करेंगे। अनुसूचित जनजाति में क्या है, योग्यता इंजीनियरिंग डिग्री डिप्लोमा वाले के लिए जो है सत्रह पोस्ट हो गया और योग्यता आईटीआई वाले के लिए बारह पोस्ट हो गया और एमबीए के लिए दो पोस्ट, टोटल हो गया थर्टी वन यानी इकतीस पोस्ट। कॉलम संख्या थर्ड में देखेंगे अत्यंत पिछड़ा वर्ग, यहाँ पर देखेंगे अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए जो कि योग्यता होगा इंजीनियरिंग डिप्लोमा डिग्री वाले के लिए एक सौ चौवालीस पोस्ट, सॉरी एक सौ चौवालीस नहीं दो सौ इक्कीस पोस्ट, और योग्यता आईटीआई वाले के लिए हो जाएगा एक सौ सैंतालीस पोस्ट और योग्यता एमबीए वाले के लिए आपको हो जाएगा तैंतीस पोस्ट यानी थर्टी थ्री पोस्ट और टोटल जो है चार सौ एक पोस्ट हो जाएगा किसके लिए, अत्यंत पिछड़ा वर्ग आयोग के लिए, पिछड़ा वर्ग वर्ग के लिए। अब हम कॉलम संख्या चार की बात करेंगे, पिछड़ा वर्ग की बात करेंगे। पिछड़ा वर्ग में पिछड़ा वर्ग के लिए योग्यता जो इंजीनियरिंग डिप्लोमा धारी के लिए एक सौ चौवालीस पोस्ट हो गया और आईटीआई वाले के लिए एट्टी वन यानी इक्यासी पोस्ट हो गया और योग्यता एमबीए के लिए बाईस पोस्ट हो गया, टोटल दो सौ सैंतालीस पोस्ट हो गया किसके लिए, पिछड़ा वर्ग के लिए। अब बात करेंगे कॉलम संख्या पाँच की। कॉलम संख्या पाँच में क्या है, पिछड़ा वर्ग की महिला के लिए योग्यता इंजीनियरिंग डिग्री या डिप्लोमा वाले के लिए 136 पोस्ट हो गया और आईटीआई वाले के लिए हो गया 28 पोस्ट आपको और एमबीए के लिए 6 पोस्ट, टोटल हो गया 70 पोस्ट आपको।
अब बात करेंगे कॉलम संख्या सिक्स की, यानी छः नंबर का। छः नंबर में है कि अनारक्षित, मतलब कि यू आर के लिए। यू आर में जो है योग्यता इंजीनियरिंग डिग्री डिप्लोमा वाले के लिए चार सौ संतानवे पोस्ट है और आईटीआई वाले के लिए हो गया आपको तीन सौ संतावन पोस्ट और एमबीए के लिए हो गया चौहत्तर पोस्ट, यानी सेवेंटी फोर, टोटल हो गया नौ सौ अट्ठाईस पोस्ट। किसके लिए? यू आर के लिए। अब आ जाइए कॉलम संख्या सात की बात करेंगे। सात में क्या है, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग यानी ई डब्ल्यू एस के लिए। ई डब्ल्यू एस में आपको बता दें योग्यता इंजीनियरिंग डिग्री डिप्लोमा वाले के लिए 120 पोस्ट हो गया, जो आपको दिख, दिख रहा होगा डिस्प्ले पर। और योग्यता आईटीआई वाले के लिए 85 हो गया और योग्यता जो है एमबीए के लिए जो है 18 पोस्ट हो गया, टोटल 223 पोस्ट हो गया, जो कि आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग वाले के लिए, ई डब्ल्यू एस वाले के लिए। अगर टोटल सीटों की बात करेंगे, टोटल योग्य यहाँ पर देख रहे होंगे, आपको दिख रहा होगा योग्य, यानी टोटल सीट की बात करेंगे तो, तो योग्यता इंजीनियरिंग डिग्री डिप्लोमा वाले के लिए बारह सौ उनतीस पोस्ट हो गया और आईटीआई वाले के लिए 845 पोस्ट हो गया और एमबीए के लिए एक सौ चौरासी पोस्ट, टोटल जो है बाईस सौ अंठावन आपको डिस्प्ले पर दिख रहा होगा, बाईस सौ अंठावन पोस्ट हो गया। चलिए दोस्तों, हम अब ये तो हो गया आपको जो कैटेगरी वाइज पोस्टों की संख्या। काफ़ी बच्चे परेशान होते हैं कि जी सर इसमें आप ये बताओ कि ये कैसे हुआ, कैसे हुआ। तो दोस्तों थोड़ा सा समझने का प्रयास करेंगे और हम बताना भी चाहेंगे। जो इसमें 81 कॉलेजेज की बहाली हो रही है, यानी इक्यासी कॉलेज की। कितना कॉलेज का? इक्यासी कॉलेज का बहाली किया जा रहा है, जिसमें से हम आप लोगों को बताना चाहेंगे, आप लोग देख सकते हैं और बताना भी चाहेंगे कि आईटीआई वाले, आईटीआई वाले बच्चे जो है और काफ़ी परेशान हो जाते हैं और परेशान रहते हैं कि सर ये कैसे हो गया, ये कैसे हो गया। तो आईटीआई वाले बच्चे समझेंगे क्या है ईएल के लिए, यानी इलेक्ट्रीशियन के लिए आपको बता दूँ एक सौ बासठ पोस्ट हो गया। अगर एफटी की बात करें फीटर वाले के लिए तो वो भी एक सौ बासठ पोस्ट हो गया, यानी 81 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक सौ बासठ पोस्ट होगी। तो ये जो इक्यासी कॉलेज की बहाली हो रही है, इसी प्रकार से डिग्री डिप्लोमा वाले के लिए भी इसी प्रकार से सीटें की संख्या होगी। एक सौ बासठ इलेक्ट्रिकल के लिए हो जाएगा और मैकेनिकल में और सारा आ जाता है, जैसे कि फीटर हो गया और मैकेनिकल में प्लम्बर, वेल्डर ये वगैरह ये सब आ जाता है, तो वो उसमें जो है इंक्लूड किया जाएगा। लेकिन 81 कॉलेज की संख्या से आप देख सकते हैं और दूसरे वीडियो में हम उसको लेकर के आएँगे और डिस्कशन करेंगे। इस वीडियो में आप टोटल कैटेगरी वाइज सीट जाने, अगले वीडियो में उसको भी हम बना, बना देंगे और बताएँगे। दोस्तों हम आगे लेके चलना चाहेंगे। मेन जो है मुख्य पॉइंट पे आज बात करेंगे। मुख्य बिंदु क्या है, कॉलम संख्या, सीरियल नंबर आप देख रहे होंगे, आपको दिख रहा होगा यहाँ सीरियल नंबर छः की बात करेंगे। छः नंबर में लिखा है क्या, न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता। और सात नंबर में उन्होंने लिखा है क्या, तकनीकी आयोग, सॉरी तकनीकी योग्यता यदि आवश्यक हो तो। आठ नंबर में उसने लिखना है, लिखा है वांछनीय योग्यता यदि कोई हो तो। आठ नंबर आप देख रहे होंगे। नौ नंबर में लिखा गया है अनुभव यदि आवश्यक हो तो, यानी एक्सपीरियंस की बात किया। हम ये तीनों का बात करेंगे, ये तीनों है क्या। जो न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता जो आपका हो गया, मतलब इस पोस्ट के लिए जो बहाली होगी उस बहाली में क्या शैक्षणिक योग्यता है उसके बारे में बात कर रहा है। कॉलम संख्या सात में तकनीकी योग्यता यदि आवश्यक हो तो, और कॉलम संख्या आठ में वांछनीय योग्यता यदि कोई हो तो, और कॉलम संख्या नौ में अनुभव यदि आवश्यक हो तो। अब आगे क्या लिखा है आप लोग दिख रहा होगा आप लोगों को स्क्रीन पर, और हम बताना भी चाहेंगे। बिहार औद्योगिक प्रशिक्षण अनुदेशक संवर्ग नियमावली 2018 के नियम संख्या चार चार में जो वर्णित होगा उस नियम का पालन किया जाएगा इस बहाली प्रक्रिया में। नीचे में दिख रहा होगा विभागीय अधिसूचना संख्या 950 दिनांक ग्यारह पाँच दो हज़ार अठारह द्वारा जो है अधिसूचित, यानी कि 2018 का जो नियमावली बना था वो कॉलम संख्या चार में जो वर्णित होगा उस नियम का पालन इस बहाली में की जाएगी। चलिए दोस्तों ये तो समझ गए होंगे। और कॉलम संख्या आप चार की बात करें तो चार में भी आपको हम दिखाना भी चाहेंगे। चार में स्पष्ट शब्दों में क्या लिखा है फिर हम इसके बारे में बात करेंगे। कॉलम संख्या आ जाइए यहाँ पे चार, आप लोगों को दिख रहा होगा भली भांति कॉलम संख्या चार है। यहाँ पर क्या लिखा है, भर्ती का स्रोत संवर्ग में सीधी भर्ती मूल कोटि में जो है लिखित परीक्षा के आधार पर अनुशंसा के आधार पर ही की जाएगी। यानी कि साफ शब्दों में यहाँ पर हो गया कि इस बहाली में जो है रिटन टेस्ट होगा।
और दोस्तों हम थोड़ा सा और इसमें बात करेंगे, जो आर्टिकल चार में क्या क्या है पूरा सा पूरा उसके बारे में हम दिखाना चाहेंगे और बताएंगे उसके बारे में क्या क्या है वो है आपको बता दूं। देख सकते हैं आप यहाँ पर आपको स्क्रीन पर दिख भी रहा होगा। सीधी नियुक्ति के लिए न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता, तकनीकी योग्यता एवं अनुभव की बात करेंगे। सभी लोग ऐसे जानते भी होंगे भली भांति, लेकिन थोड़ा सा हम इस पर जो है चर्चा कर लेंगे। क्या है, डिग्री धारी के लिए अगर बात करेंगे तो वो चार वर्ष का डिग्री होगी। यहाँ पर आप देख रहे होंगे जो इंजीनियरिंग डिग्री धारियों के लिए जो हो गया, यहाँ पर क्या हो गया, चार वर्ष का जो है कोर्स होना चाहिए और वन ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। कितना ईयर का, वन ईयर का। अब हम बात करेंगे डिप्लोमा वाले के लिए, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा डिस्प्ले पर और नियमावली में आप देख लेंगे। डिप्लोमा वाले के लिए टू इयर्स का एक्सपीरियंस हो जाएगा, ठीक है। अब बात करेंगे हम आईटीआई वाले के लिए, तो आईटीआई वाले के लिए थ्री इयर्स का एक्सपीरियंस आपका हो जाएगा। क्लियर। अब हम बात करते हैं वहाँ पर चलते हैं जहाँ पर हमने छोड़ा था। यहाँ पर सिर्फ हमको नियमावली 2018 में नियम चार में देखना था, जे चार में क्या लिखा है, तो चार में साफ शब्दों में यहाँ पे लिख दिया है कि आप देख रहे होंगे लिखित परीक्षा के आधार पे होगा। इसीलिए उस लेटर में लिखा गया था कि नियमावली दो दो हज़ार अठारह के कॉलम संख्या चार में जो वर्णित है वो आपको यहाँ पर फ्लो करना पड़ेगा। चलिए हम चलते हैं वहाँ पर। अब मुख्य बिंदु यहाँ पर और क्या है, ग्यारह नंबर कॉलम में आप देख सकते हैं, दिख रहा होगा आपको आयु न्यूनतम, मतलब एज लिमिटेशन की बात कर रहा है, न्यूनतम और अधिकतम। और यहाँ पर लिखा है क्या, आपको दिख रहा भी होगा डिस्प्ले पर, क्या बिहार औद्योगिक प्रशिक्षण अनुदेशक संवर्ग नियमावली 2018 के नियम संख्या सात के अनुसार, मतलब कि 2018 का जो नियमावली बना है उसमें कॉलम संख्या सात में पढ़ेंगे और जो एज का लिमिटेशन जो होगा वो फ्लो इस बहाली में की जाएगी। अब हम बात करेंगे दोस्तों अगला पॉइंट क्या है, ग्यारह नंबर तो हो गया, बारह नंबर पॉइंट में क्या है, मेन इंपॉर्टेंट है ये आप देखना चाहेंगे और देखेंगे, आपको दिख भी रहा होगा। उम्मीदवार का चयन किस आधार पर किया जाना है, यहाँ पर देख रहे होंगे उम्मीदवार को चयन किस आधार पर किया जाना है। पहला में, दूसरा में इसने दे दिया है, दूसरा में क्या है, केवल सॉरी, यानी उम्मीदवार का चयन किस आधार पर जो है किया जाना है। और पहला नंबर पॉइंट में दे दिया है क्या, केवल शैक्षणिक अंकों के आधार पर, आपको दिख रहा होगा डिस्प्ले पर। दूसरा में दे दिया है केवल लिखित परीक्षा के आधार पर, और तीसरा में दे दिया है केवल साक्षात्कार के आधार पर, और चौथा में दे दिया है उपरोक्त में से किसी दो अथवा उससे अधिक के मिश्रण के आधार पर। यानी इसका अर्थ हो गया कि इन तीनों में से किसी दो को यूज करके और तब बहाली प्रक्रिया की जाएगी। और यहाँ पर लिख भी दिया गया है, आप पर देख सकते हैं, आपको दिख रहा होगा बिहार औद्योगिक प्रशिक्षण अनुदेशक संवर्ग नियमावली 2018 के नियम 9 के अनुरूप, मतलब कि जो 9 में जो वर्णित होगा उस पर ये बहाली की जाएगी। और 9 में जो वर्णित है, 9 में वर्णित आप पढ़े भी होंगे नियमावली में और फिर से आप देख भी लेंगे। थोड़ा सा हम इसमें शॉर्ट में बात करना चाहेंगे जो क्या है उसमें वर्णित, तो उसमें वर्णित है क्या, जो 50 नंबर तो आपको अंक से मिलेगा, 50 नंबर का जो है अंक आधारित होगा। कितना का? 50 नंबर का, 50 मार्क्स का आपको क्या होगा, अंक आधारित होगा, 50 नंबर। और 50 नंबर, 50 प्रतिशत, सॉरी 50 नंबर नहीं, 50 प्रतिशत, 50 प्रतिशत तो आपको अंकों के माध्यम से मिलेगा और 50 प्रतिशत आपको किससे मिलेगा, रिटन टेस्ट से मिलेगा। ठीक है दोस्तों, अब ये कैसे होगा, जैसे कि किसी का टेक्निकल क्वालिफिकेशन है तो टेक्निकल क्वालिफिकेशन के लिए जो है 20% मार्क्स होगा और प्लस अंक आधारित बात कर रहा है C I T S, C I T S के बात अगर की जाए, टेक्निकल की बात करेंगे तो टेक्निकल क्वालिफिकेशन में आपको हो जाएगा 20% और आपको सी I T S वाले के लिए, सी I T S वाले के लिए हो जाएगा 30%, यानी दोनों मिला करके 50% ये हो गया। जैसे कि फॉर एग्जांपल आप टेक्निकल में आपको अगर 80% मार्क्स है तो 80 का 20% करोगे आप तो कितना आता है, आठ दूनी सोलह, यानी सोलह मार्क्स आपका हो गया ये। अगर सी I T S में मान लो 80% आपका आया तो 80 का 30% तो कितना हो गया, आठ त्रिक चौबीस, चौबीस और सोलह जो है आपको हम दिखाना चाहेंगे कितना कितना आया था। टेक्निकल में मान लो कि आप 80% का निकाले हैं अस्सी का बीस परसेंट तो आपको बीस परसेंट जीरो से जीरो ख़त्म, यानी सोलह मार्क्स ये हो गया। और बात करेंगे अस्सी परसेंट ही अगर सी आई टी एस में है तो इसका थर्टी परसेंट, यानी इसका मतलब है आठ त्रिक चौबीस मार्क्स, यानी आपको पचास में यहाँ पर मिल गया कितना, चौबीस और प्लस सोलह जीरो यानी चालीस मार्क्स, चालीस जो ये मिल गया आपको पचास में। और दूसरा हम डिस्कशन करेंगे रिटर्न टेस्ट में। अगर रिटर्न टेस्ट में आप मान लो कि सौ नंबर का कोई रिटर्न टेस्ट हुआ है जिसमें आपका साठ नंबर आ रहा है, तो साठ का क्या हो जाएगा, फिफ्टी परसेंट निकालो आप, फिफ्टी परसेंट जीरो से जीरो खत्म हो गया, छः पंचे तीस, यानी कि रिटर्न टेस्ट से आपका तीस मार्क्स आ गया। और उधर आया था मेरा मान लो कि चालीस आया था, कितना आया था, चालीस, चालीस मार्क्स उधर नंबर से आ गया था, तीस मार्क्स हमारा आ गया किससे, इससे, यानी चालीस और तीस सत्तर मार्क्स जो है आपको मान लो कि सौ नंबर का जो है एग्जाम में आपका सत्तर नंबर आ गया। दोस्तों आगे भी हम बात करना चाहेंगे कि ये अब ये तो आपको जनरली हो गया, और जो भी कैरी होगा तो फिर हम अगले दूसरे वीडियो में बना देंगे। दोस्तों अगला आगे हम समझना चाहेंगे ये लेटर जो है आपको बिहार तकनीकी सेवा आयोग को कब गया था, वो लेटर गया था आपको हम पहले भी एक ऑडियो में बताया था कि चौदह सात दो हज़ार इक्कीस को लेटर गया था। किसके पास, बिहार तकनीकी सेवा आयोग के पास। कौन सा लेटर, ये बिहार बहाली से संबंधित जो भी लेटर था, जो बचा हुआ बचा हुआ था वो लेटर। आगे और हम बात करना चाहेंगे और अप टू डेट के बारे में। और अप टू डेट क्या है अभी करंट में, आप ये तो हो गया, आप देख चुके होंगे, ये भी आपका हो गया। अब आ जाइए यहाँ पर, हमने अभी जस्ट आपको बताया था चौदह सात दो हज़ार इक्कीस, वो क्या है आपको दिख रहा होगा डिस्प्ले पर यहाँ पर चौदह सात दो हज़ार इक्कीस, और ये भी दिख रहा होगा यहाँ पर जो है प्रेषक में निर्देशक नियोजन एवं प्रशिक्षण पक्ष बिहार पटना, सेवा में सचिव बिहार तकनीकी आयोग बिहार पटना, यानी चौदह सात को ये लेटर जो गया था, और वो लेटर क्या है विषय में आपको हम समझाना चाहेंगे जो विषय में क्या है। और देखिए आप लोगों को दिख भी रहा होगा, राज्य के औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान में व्यवसायी अनुदेशक की नियुक्ति हेतु विभिन्न व्यवसाय के पाठ्यक्रम यानी सिलेबस का प्रेषण के संबंध में। और आगे आपको ये भी दिख रहा होगा, यानी कहने का मतलब इससे हुआ क्या, जो सिलेबस का जो लेटर था वो सिलेबस लेटर हमारा गया था कितना डेट को, चौदह सात दो हज़ार इक्कीस को सिलेबस जो विभाग से बिहार तकनीकी आयोग के पास गया था। और आगे दोस्तों आपको ये इसको पूरा पढ़ के हम नहीं बता सकते क्योंकि काफ़ी लंबा वीडियो हो जाएगा। हम मेन मेन मुख्य बिंदु पर बात करेंगे और कुछ नहीं है। आ जाइए यहाँ पर हम आपको ले चलते हैं लास्ट में एक ही बार, जो लास्ट में क्या है लास्ट का पढ़ना चाहेंगे। उपरोक्त के आलोक में जो अनुरोध है कि जो श्रम संसाधन विभाग के नियंत्रण अधीन निर्देशालय नियोजन एवं प्रशिक्षण पक्ष बिहार पटना के अधीन अधीनस्थ औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान में जो व्यवसाय अनुदेशक की अनुशंसा व्यवसाय अनुदेशक की नियुक्ति हेतु विज्ञापन प्रकाशित कर एवं अन्य प्रक्रिया पूरा करते हुए जो है आयोग उम्मीदवार को जो है चयन कर अपनी जो है अनुशंसा अविलंब निर्देशालय को उपलब्ध कराने की कृपा की जाए। और यहाँ पर आपको दोस्तों दिख रहा होगा आ, क्या है यहाँ पर सिलेबस, यानी कि सिलेबस जो डेट भी दिख रहा होगा यहाँ पर क्या है डेट आप देख सकते हैं तेरह सात दो हज़ार इक्कीस को इस लेटर टाइप हुआ था किसमें विभाग में, और चौदह सात दो हज़ार इक्कीस को गया था लेटर किसके पास, बिहार तकनीकी आयोग के पास। तो दोस्तों और आगे हम दिखाना चाहेंगे, ये आपको दिख रहा होगा डिस्प्ले पर जो सेवा में बिहार सॉरी सेवा में सचिव बिहार तकनीकी सेवा आयोग बिहार पटना, और विषय में देख रहे होंगे श्रम संसाधन विभाग नियोजन एवं निर्देशालय नियोजन एवं प्रशिक्षण पक्ष अधीनस्थ औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान व्यवसाय अनुदेशक की कुल बाईस सौ अंठावन पदों पर जो नियुक्त नियमित नियुक्ति नियुक्ति हेतु विज्ञापन प्रकाशन करने के संबंध में, यानी इसका अर्थ है कि ये विषय में ये जो रिमाइंडर जो भेटा भेजा गया किसके पास, बिहार तकनीकी आयोग के पास किसने भेजा है, वो विभाग भेजा है। वो लेटर हम आपको दिखाना चाह रहे थे कि उनतीस ग्यारह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को रिमाइंडर फिर भेजा गया है बिहार तकनीकी आयोग को। और दोस्तों काफ़ी वीडियो लंबा हो रहा है, इसीलिए हम इस वीडियो को यहीं पर एंड करना चाहेंगे। और जो भी कैरी होगा जो भी होगा अगले साल हम हैप्पी न्यू ईयर में आते हैं और फिर जो है एक नए न्यूज़ के साथ फिर हम आएंगे। आज के लिए यहीं रहने देते हैं।
Thank you so much दोस्तों और बेस्ट ऑफ लक।